उत्तर प्रदेश के एटा से प्रेम प्रसंग में पत्नी द्वारा पति की हत्या का सनसनीखेज मामला सामने आया है। पुलिस ने हत्या के आरोप में मृतक की पत्नी और उसके प्रेमी को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने बताया कि आरोपियों ने अपना जुर्म कबूल कर लिया है। पुलिस ने बताया कि पीड़ित की लाश 14 मई को नग्न अवस्था में मिली थी और उसका प्राइवेट पार्ट भी काट दिया गया था। पुलिस ने बताया कि हत्या में दोनों के अलावा एक और व्यक्ति की संलिप्तता का पता चला है। पुलिस ने तीनों आरोपियों की पहचान मृतक की पत्नी गायत्री, उसके प्रेमी रंजीत उर्फ रामू और रंजीत के दोस्त राजेश शाक्य के तौर पर की है। वहीं मृतक की पहचान फिरोजाबाद के नगला भूर गांव के रहने वाले संजीव शाक्य के रूप में की है। तीसरा आरोपी राजेश शाक्य अभी फरार चल रहा है, जिसकी पुलिस तलाश कर रही है। न्यूज एजेंसी आईएएनएस के मुताबिक एटा के एडिशनल एसपी संजय कुमार ने बताया कि 14 मई को थाना रिजोर के कुरीना दौलतपुर मोड़ के नजदीक स्थित भोला कृषि फार्म की बाउंड्री के अंदर संजीव शाक्य का शव नग्न अवस्था में मिला था। आरोपियों के पास से हत्या में इस्तेमाल चाकू भी बरामद कर लिया गया है। शव मिलने के बाद पुलिस ने मृतक के पिता की तहरीर पर उसकी पत्नी गायत्री और अन्य के खिलाफ केस दर्ज कर लिया था और मामले की जांच में जुट गई थी। एडिशनल एसपी ने बताया कि गुरुवार की शाम रिजोर थाने के थाना अध्यक्ष जितेंद्र सिंह भदौरिया को मुखबिर से आरोपियों के बारे में सूचना मिली। पुलिस ने फौरन मौके पर पहुंचकर एटा शिकोहाबाद रोड पर बख्शीपुर तिराहा से मृतक की पत्नी गायत्री और उसके प्रेमी रंजीत को गिरफ्तार कर लिया। पूछताछ में दोनों ने अपना जुर्म स्वीकार कर लिया। दोनों ने हत्या में अपने एक और साथी राजेश की संलिप्तता का राज भी उगल दिया। पूछताछ के दौरान पता चला कि गायत्री शादी से पहले से रंजीत से प्रेम करती थी। दोनों के बीच करीब पाँच साल से प्रेम संबंध चल रहे थे, लेकिन गायत्री के घर वालों को जब यह बात पता चली तो घर वालों ने उसकी शादी संजीव शाक्य से कर दी। चाची ने काटा रेपिस्ट भतीजे का प्राइवेट पार्ट। शादी के बाद भी गायत्री और रंजीत के बीच प्रेम प्रसंग चलता रहा और रंजीत खुद को गायत्री का रिश्तेदार बताकर अपने दोस्त राजेश के साथ गायत्री के ससुराल आने जाने लगा। हालांकि रंजीत अधिकतर गायत्री के पति संजीव की गैर मौजूदगी में ही उसके ससुराल जाता। इस बीच एक दिन गायत्री के ससुर ने अपनी बहू को रंजीत के साथ आपत्तिजनक हालत में देख लिया और रंजीत को खरी खोटी सुनाकर घर से निकाल दिया। आरोपियों ने बताया कि उसी दिन से गायत्री और रंजीत ने राजेश के साथ मिलकर संजीव को रास्ते से हटाने की योजना बनानी शुरू कर दी। इसी योजना के तहत तेरह मई को गायत्री दवा लेने के बहाने अपने पति संजीव के साथ बाइक से एटा आई। एटा में रामू, राजेश और गायत्री ने मिलकर संजीव को पहले कोल्ड ड्रिंक में नशे की गोलियां मिलाकर पिला दी। तीनों इसके बाद नशे की हालात में संजीव को ऑटो से कुरीना दौलतपुर मोड़ ले गए और गला रेतकर उसकी हत्या कर दी।
इतना ही नहीं, गायत्री ने अपने पति का प्राइवेट पार्ट तक काट डाला और शव को वहीं भोला कृषि फार्म की बाउंड्री के अंदर फेंक कर तीनों फरार हो गए। बहू ने ससुर का किया कत्ल। हालांकि हत्या की वारदात को अंजाम देने के बाद बडहवासी में भागते हुए रंजीत का मोबाइल कहीं गिर गया। तीनों पहले बाइक से एटा आए, जहां गायत्री और रामू दिल्ली भाग गए, जबकि मृतक संजीव की मोटरसाइकिल लेकर राजेश अपने गांव चला गया। राजेश शाक्य इस समय फरार चल रहा है। एटा के एडिशनल एसपी संजय कुमार ने बताया कि इस ब्लाइंड मर्डर केस का खुलासा करने वाली टीम को पंद्रह हजार रुपए का नगद पुरस्कार देने की घोषणा की गई है।